आप देख रहे हैं KSN24, पल पल की खबर।
दो महिलाओं को चाकू से गोदने वाला आरोपी पुलिस की पकड़ में आ गया है। एक महिला की जहां मौत हो गई थी, वहीं दूसरी गंभीर रूप से घायल है, जिसे उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है। मामला सीएसबी चौकी क्षेत्र के गिरवा घाट बस्ती का है, जहां आरोपी शेष नारायण पांडे घायल उमा यादव को चाकू से गोद रहा था। बीच बचाव करने पर संतोषी चौहान के पेट में भी चाकू घोंप दिया, जिसकी दर्दनाक मौत हो गई। मामले में पुलिस ने हत्या का अपराध दर्ज किया और आरोपी को पकड़ लिया। बताया जा रहा है कि आरोपी ने दोनों महिलाओं को उधार में रुपए दिए थे, जिसे पाने वह विवाद कर रहा था। KSN24 news के लिए कोरबा से संतोष दीवान की रिपोर्ट।